नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Pabbly Connect के इस यूट्यूब चैनल पे। आज का हमारा टॉपिक है get WhatsApp messages when a new Trello card is added. तो दोस्तों आज के इस वीडियो में हम ये समझेंगे कैसे आप ऑटोमेटिकली WhatsApp पे मैसेज रिसीव कर सकते हैं जब भी कोई न्यू कार्ड ऐड हो आपके Trello एप्लीकेशन में। और ये पूरा प्रोसेस दोस्तों आप automate कर सकते हैं Pabbly Connect की मदद से। अब जानते हैं प्रोसेस कैसे वर्क करता है। तो जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं, ट्रिगर में हम लेंगे Trello, एक्शन में हम लेंगे इंटरेक्ट। तो दोस्तों इंटरेक्ट एक सीआरएम है WhatsApp का, जिसकी मदद से आप WhatsApp पे मैसेज रिसीव कर सकते हैं बहुत ही ईजिली। तो दोस्तों पूरे automation में क्या होगा, जब भी कोई न्यू कार्ड ऐड होगा तो ऑटोमेटिकली वो कार्ड की डिटेल्स के साथ हमको एक मैसेज रिसीव हो जाएगा WhatsApp पे। तो दोस्तों ये पूरा automation बहुत ही सिंपल होने वाला है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। अगर आप ये प्रोसेस सीखना चाहते हैं तो इसके लिए मैं आपको ले चलता हूँ मेरी स्क्रीन पे।
ओके फ्रेंड्स, तो ये automation पांच स्टेप का है, जैसा कि आप मेरी स्क्रीन पे देख सकते हैं। सबसे पहले ट्रिगर में हम लेंगे Trello और हमारे एक्शन स्टेप्स में हम लेंगे filter by Pabbly, delay by Pabbly, फिर हम लेंगे Trello और लास्ट एक्शन स्टेप में हम लेंगे इंटरेक्ट, जिसकी मदद से हम WhatsApp पे एक मैसेज भेज देंगे। तो दोस्तों ये automation बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल्स की ज़रूरत नहीं है। आप जब ये automation बनाएंगे तो सबसे पहले आपको यहाँ पे लॉगिन कर लेना है आपके ब्राउज़र में Trello अकाउंट और आपका इंटरेक्ट का जो अकाउंट है उसको भी आपको लॉगिन कर लेना है। फिर आपको जाना है दोस्तों Pabbly के लैंडिंग पेज पे और आप इस पेज पे आ सकते हैं सिंपली आपके ब्राउज़र में टाइप करके pabbly dot com. यहाँ पे दोस्तों आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है साइन इन का ऑप्शन, दूसरा है sign up for free option. तो अगर आप एक न्यू यूज़र हैं तो आपको क्लिक करना होगा साइन अप फॉर फ्री वाली बटन पे और आप आपका अकाउंट क्रिएट कर लेंगे केवल दो मिनट में। दोस्तों एक बार जब आप आपका अकाउंट क्रिएट कर लेंगे तो आपको फ्री टास्क भी मिलते हैं, जिसकी मदद से आप आपके automation को टेस्ट कर सकते हैं। मैं क्लिक करूंगा साइन इन वाली बटन पे क्योंकि मैं एक एग्जिस्टिंग यूज़र हूँ। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है Pabbly Connect वाले डायलॉग बॉक्स में, क्लिक करना है एक्सेस नाउ और आप आ जाएंगे दोस्तों Pabbly Connect के डैशबोर्ड पे। यहाँ पे आपको राइट हैंड साइड पे एक बटन दिखेगा क्रिएट वर्कफ्लो का, उस पर आपको क्लिक करना है। तो एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो जाएगा जो बोल रहा है एंटर वर्कफ्लो नेम here. तो दोस्तों बेसिकली हमको यहाँ पे हमारी वर्कफ्लो को कोई नाम देना है। लेट्स से मैं मेरी वर्कफ्लो को यहाँ पे नाम देना चाहता हूँ get WhatsApp messages when a new Trello card is added. तो दोस्तों यही हमारा ऑब्जेक्टिव है, आप आपके हिसाब से कोई भी नाम दे सकते हैं आपकी वर्कफ्लो को यहाँ पे। उसके बाद दोस्तों आपको क्लिक करना है क्रिएट वाली बटन पे और आप आ जाएंगे दोस्तों ये वाली स्क्रीन पे। यहाँ पे आपको दो इंपॉर्टेंट मॉड्यूल समझना है जो हमारे automation में बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं, जिनका नाम है ट्रिगर और एक्शन। तो दोस्तों ट्रिगर बोलता है व्हेन दिस हैपन, जिसका मतलब होता है जब ऐसा हो, तो एक्शन बोलता है डू दिस, तो ऐसा कर दो। तो बेसिकली ट्रिगर हमारे automation को स्टार्ट करता है, एक्शन में हम वो पर्टिकुलर एक्शन परफॉर्म करते हैं जो हम करवाना चाहते हैं हमारी automation. तो यहाँ पे आपको ट्रिगर एप्लीकेशन चूज कर लेना है और उसके बाद एक्शन स्टेप्स में आपको एक्शन एप्लीकेशन चूज करना है। तो सबसे पहले हम ट्रिगर एप्लीकेशन चूज करेंगे जो कि है Trello। तो हम यहाँ पे सिंपली टाइप कर देंगे Trello और उसके बाद ट्रिगर इवेंट में हम चूज करेंगे न्यू कार्ड। नीचे लिखा है triggers when a new card is added. हमारा यही ऑब्जेक्टिव है कि जब भी कोई न्यू कार्ड ऐड होना तो हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर हो, तो हम इसको न्यू कार्ड को सिलेक्ट कर लेंगे।
उसके बाद दोस्तों हम क्लिक करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया है जो बोल रहा है कनेक्ट Trello अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे हमारा जो Trello का अकाउंट है उसको Pabbly Connect के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। यहाँ पे आपको दो ऑप्शन मिलेंगे, एक है ऐड न्यू कनेक्शन का, दूसरा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन का। अगर आप ऐड न्यू कनेक्शन के साथ जाएंगे तो यहाँ पे आपको यूज़र नेम डाल देना है, API की डाल देना है आपके अकाउंट की और टोकन। और वो चीज़ आपको कहाँ से मिलेगी, तो you can find the about details by log in to your Trello account. After log in you can get the API key and can generate a token from here. आप इस हाइपर लिंक पे क्लिक कर दें तो आप ये डेवलपर वाले पेज पे आ जाएंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं आपकी पर्सनल की आपको मिल जाएगी, मतलब कि API की आपको यहाँ पे मिल जाएगी। और उसके बाद यहाँ पे टोकन वाले ऑप्शन पे आप क्लिक करके टोकन भी जनरेट कर सकते हैं। तो यहाँ से आप ये चीज़ कर लेंगे। इसको मैं यहाँ पे क्लोज कर देता हूँ। अब मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड कर लिया, तो मैं जाऊँगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ, क्लिक करूँगा सेव वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड हो गया है। और नीचे आप देख सकते हैं बोर्ड और लिस्ट। अब यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे अगर क्लिक करूँ तो यहाँ पे वेरियस बोर्ड शो हो रहे हैं जो मैंने Trello अकाउंट में क्रिएट करके रखे हैं। और यहाँ पे लिस्ट में भी किसी भी पर्टिकुलर बोर्ड में, फॉर एग्जांपल जैसे मैंने ब्लॉक स्पेस यहाँ पे बोर्ड सेलेक्ट कर लिया, तो ब्लॉक स्पेस में अगर कोई लिस्ट है तो वो यहाँ पे शो रही है। तो लेट्स से मंथली टास्क वाली लिस्ट में काम करना चाहता हूँ और बोर्ड है ब्लॉक स्पेस, तो यहाँ पे मैंने मेरी चीज़ें सिलेक्ट कर ली हैं। आप किसी भी बोर्ड में अगर काम करें तो वो आपको ड्रॉप डाउन में दिख जाएगा, तो आप यहाँ से सिलेक्ट कर लेंगे, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मैं क्लिक करूँगा save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको यहाँ पे शो रहा है वेटिंग फॉर रेस्पॉन्स। इसका मतलब ये है कि जैसे ही न्यू कार्ड ऐड होगा Trello में तो हमको यहाँ पे रेस्पॉन्स कैप्चर्ड हो जाएगा। तो आइए एक न्यू कार्ड हम क्रिएट करते हैं Trello में। तो मैं जाऊँगा Trello एप्लीकेशन में, ये मेरा ये मेरा Trello अकाउंट है और यहाँ पे आप देख सकते हैं मंथली टास्क वाली लिस्ट में हम काम कर रहे हैं। तो यहाँ पे मैं एक कार्ड ऐड करता हूँ। लेट्स से इस कार्ड का नाम है ट्रैवलिंग कार्ड वन। यहाँ पे हमने एक कार्ड क्रिएट कर लिया जिसका नाम है ट्रैवलिंग कार्ड वन। अब जैसे ही मैं Pabbly Connect पे आऊँगा दोस्तों तो आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स यहाँ पे रिसीव्ड हो गया है। मतलब कि जैसे ही कार्ड ऐड हुआ तो हमारा वर्कफ्लो ट्रिगर हो गया और यहाँ पे हमको रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया। एक्शन टाइप है क्रिएट कार्ड, ठीक है, मतलब कार्ड क्रिएट हुआ तो एक्शन टाइप यहाँ पे मिल गई है। और उसके बाद यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स आप देख सकते हैं, जैसे कि यहाँ पे मंथली टास्क का शो हो रहा है जो कि लिस्ट का नाम है, ट्रैवलिंग कार्ड वन कार्ड का नेम है, और उसके बाद यहाँ पे ब्लॉक स्पेस हमारे बोर्ड का नेम है वो हमको यहाँ पे शो हो रहा है। तो दोस्तों फर्स्ट स्टेप जो है हमारे automation की वो हमने यहाँ पे कंप्लीट कर ली है। अब दोस्तों यहाँ पे हम एक्शन स्टेप में काम करेंगे और एक्शन स्टेप में सबसे पहले हम यहाँ पे चूज़ करेंगे फिल्टर। अब वो हम क्यों चूज़ करेंगे मैं आपको बताता हूँ। तो दोस्तों फिल्टर एक बहुत ही अमेजिंग फीचर है Pabbly का, जिसकी मदद से आप एक फिल्टर अप्लाई कर सकते हैं, कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। बेसिकली यहाँ पे आपको दो कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं। अगर इस पर एंड वाली बटन पे क्लिक करूँ तो यहाँ पे एंड कंडीशन क्लिक कर सकते हैं, अगर और कंडीशन पे क्लिक कर दूँ तो यहाँ पे और कंडीशन अप्लाई कर सकते हैं आप, ठीक है। तो हमें यहाँ पे एक कंडीशन ये अप्लाई करना है, जब भी हमारा एक्शन टाइप क्रिएट कार्ड हो, मतलब कार्ड क्रिएट होना, क्रिएट कार्ड हो, तो वो इक्वल टू हो क्रिएट कार्ड के, क्योंकि क्योंकि यहाँ पे क्या होगा दोस्तों कि यहाँ पे कुछ भी हो सकता है, अपडेट कार्ड भी हो सकता है एक्शन टाइप। अगर आपने कार्ड ऐड करा और उसमें कुछ चेंजेस कर दिए तो यहाँ पे एक्शन टाइप हो जाएगा अपडेट कार्ड।
इसलिए हम क्या करेंगे, हमारा ऑब्जेक्टिव है कि भाई जब भी कार्ड ऐड होना तो ही हमें रेस्पॉन्स रिसीव्ड हो, इसलिए हम यहाँ पे वैल्यू में इसको मैन्युअली इंसर्ट कर देंगे क्रिएट कार्ड। अब होगा क्या, फिल्टर लगा दिया action type create card equal to create card, मतलब अगर एक्शन टाइप क्रिएट कार्ड है प्रीवियस रिस्पॉन्स में, इसमें न्यू कार्ड में, न्यू कार्ड वाली स्टेप में, तो ही हमारा वर्कफ्लो रन हो, नहीं तो हमारा वर्कफ्लो रन ना हो, इसलिए हमने यहाँ पे फिल्टर अप्लाई कर दिया। ठीक है दोस्तों, क्लिक कर देंगे save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको एक पॉजिटिव रेस्पॉन्स नीचे शो हो रहा है, स्टेटस है सक्सेस, मैसेज में आ गया कंडीशन ही ट्रू, मतलब जो हमने कंडीशन लगाई है वो सही वर्क कर रही है और अभी तक का हमारा automation भी सही वर्क कर रहा है। हमने दो स्टेप कर ली दोस्तों। अब दोस्तों क्या करना है हमको, यहाँ पे हम एक एक्शन स्टेप और चूज़ करेंगे जिसमें हम अप्लाई करेंगे डिले। अब डिले बहुत ही अमेजिंग फीचर है दोस्तों, इसकी मदद से आप डिले कर सकते हैं आपके वर्कफ्लो को। और वो हम क्यों करेंगे तो हम मैं आपको बताता हूँ। How much delay you want to put in workflow, तो डिले फॉर, डिले फॉर चूज़ कर लेंगे। डिले यूनिट आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, आवर्स, डेज, वीक्स, मिनट्स, तो हम यहाँ पे मिनट्स और लेट से डिले वैल्यू दो मिनट के लिए वर्कफ्लो डिले करना चाहता हूँ। ठीक है, values can be one two three, one और टू और थ्री एंड सो ऑन। ठीक है, आप कितने भी मिनट के लिए यहाँ पे डिले अप्लाई कर सकते हैं। क्लिक कर देंगे save and send test request वाली बटन पे। ठीक है, यहाँ पे स्टेटस हो रहा है सक्सेस, मैसेज में आ गया डिलेट फॉर टू मिनट्स। अब दोस्तों आप सोच रहे होंगे मैंने डिले, डिले क्यों अप्लाई करा है यहाँ पे, तो डिले मैंने इसलिए अप्लाई करा है दोस्तों कि हमने अभी जो दो स्टेप कर ली, यहाँ पे हमने न्यू कार्ड क्रिएट करा। अब दोस्तों अभी हमको सिर्फ कार्ड हमने क्रिएट करा है तो वो चीज़ हमें को यहाँ पे रिसीव हो गई, लेकिन इन केस अगर हम आ जाए हमारे कार्ड पे और इस कार्ड को अगर ओपन करूँ तो यहाँ पे बहुत सारी चीज़ें हैं जो मैं ऐड कर सकता हूँ, जैसे कि डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकता हूँ, यहाँ पे मेंबर ऐड कर सकता हूँ, लेबल ऐड कर सकता हूँ, ड्यू डेट ऐड कर सकता हूँ, अटैचमेंट ऐड कर सकता हूँ। तो अगर मैं इन चीज़ों को ऐड करना चाहता हूँ तो यहाँ पे मैंने डिले लगा दिया कि भाई दो मिनट का डिले लगा दिया, वर्कफ्लो अभी दो मिनट बाद रन होएगा, पहले आप आपके चेंजेस कर लो। तो हम इधर पर क्या करेंगे, कुछ डिटेल्स ऐड करेंगे कार्ड में। ठीक है, तो हम आ जाएंगे Trello में और यहाँ पे इस कार्ड को मैं ओपन करता हूँ, यहाँ पे कुछ डिटेल्स ऐड कर देता हूँ इन दो मिनट के डिले में, क्योंकि दो मिनट बाद हमारा वर्कफ्लो रन होगा। तो लेबल्स ऐड कर देता हूँ, लेट से लेबल्स इस कलर की लेबल डाल देता हूँ, मेंबर ऐड कर देता हूँ। ठीक है, मेंबर ऐड कर दिया, डिस्क्रिप्शन डाल देता हूँ फॉर एग्जाम्पल अभी के लिए this is just a test card. Okay, एक डिस्क्रिप्शन यहाँ पे ऐड कर दिया। और उसके बाद यहाँ पे आप ड्यू डेट दे सकते हैं, फॉर एग्जांपल ड्यू डेट दे देता हूँ ट्वेंटी सिक्स अगस्त टू थाउजेंड ट्वेंटी थ्री की, और यहाँ पे सेव कर देता हूँ। ठीक है, यहाँ से आप कवर भी इंसर्ट कर सकते हैं, मतलब कि कुछ अगर आप डालना चाहते हैं तो फॉर एग्जांपल हम यहाँ पे एक इमेज इंसर्ट कर देते हैं ये वाली कवर में। ठीक है, ये हमने एक इंसर्ट कर दिया। और यहाँ से आप बहुत सारी चीज़ें ऐड कर सकते हैं, जैसे custom fields, add power ups, add button, यहाँ से बहुत सारी चीज़ें आप कर सकते हैं, आपके कार्ड में ऐड कर सकते हैं। ठीक है, इतना हमने कर दिया। अब मैं इसको क्लोज़ कर दूंगा तो हमारा कार्ड यहाँ पे अपडेट हो गया, जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं हमने कुछ इसमें चेंजेस करें। अब मैं जाऊँगा Pabbly Connect पे। अब आप सोच रहे होंगे कि यार इधर पर आपने चेंजेस कर दिया, आपने कार्ड में डिटेल्स ऐड कर दी, लेकिन अब ये कार्ड की डिटेल्स कैसे मिलेंगी? तो वो बहुत ही ईजी है, कैसे मिलेंगी आपको जाना इधर पर एक्शन स्टेप में चूज़ कर लेना है Trello फिर से, तो आप यहाँ पे फिर से चूज़ कर लें Trello, तो आप यहाँ पे टाइप कर दें Trello।
ठीक है। और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे एक्शन इवेंट में चूज़ कर लेना है गेट अ कार्ड, जो कि आपको यहाँ पे नीचे मिलेगा। आप स्क्रॉल करें और यहाँ पे आप देख सकते हैं गेट अ कार्ड का ऑप्शन है, get a card details by ID, ठीक है। तो कार्ड की आईडी हमको रिसीव्ड हुई है, ऊपर प्रीवियस रिस्पॉन्स में क्लिक करूँगा कनेक्ट वाली बटन पे, तो उस आईडी की मदद से हम यहाँ पे डिटेल्स कैप्चर कर लेंगे। यहाँ पे फिर से डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जो बोला है कनेक्ट Trello अकाउंट। तो मैंने आपको प्रोसीजर बता दिया है, ऐड न्यू कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं, सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ भी जा सकते हैं। यहाँ पे मैं चाहूँगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ, क्योंकि मैंने मेरा कनेक्शन ऑलरेडी बिल्ड करके रखा है। क्लिक कर दूंगा सेव वाली बटन पे। ऑलराइट, तो हमारा कनेक्शन यहाँ पे बिल्ड हो गया है। अब यहाँ से हमसे पूछ रहा है एक कार्ड आईडी। कार्ड आईडी आपको कैसे करना है दोस्तों मैप, तो आपको इस पर क्लिक करना है। प्रीवियस स्टेप का डेटा आपको नीचे शो होगा, ये शो हो रहा है, Trello वाले ऑप्शन पे क्लिक करा जो प्रीवियस रेस्पॉन्स हमको शो हो रहा है। तो यहाँ पे हम कार्ड आईडी फाइंड करेंगे। आपको यहाँ पे सिंपली सर्च कर लेना है कार्ड, और उसके बाद आप नीचे देख सकते हैं कार्ड आईडी हमको यहाँ पे शो हो रही है, इसको आप कर देंगे यहाँ पे मैप। तो कार्ड आईडी हमने यहाँ पे मैप कर दी, और ये जो स्टेप हमने करी है इसको बोलते हैं मैपिंग, कि मतलब प्रीवियस स्टेप से डेटा आपने यहाँ पे मैप करा, मैन्युअली कोई चीज़ टाइप नहीं करी, तो इसको बोलते हैं मैपिंग। इसकी मदद से आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं। तो दोस्तों वो कैसे वर्क करता है कि जैसे यहाँ पे कार्ड आईडी मैप करी ना, तो जब भी कोई न्यू कार्ड ऐड होगा तो उसकी आईडी यहाँ पे जब भी हमारा वर्क फ्लो रन होगा तो वो चेंज हो जाएगी, अपडेट हो जाएगी, डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा, क्योंकि मैपिंग का इस्तेमाल कर रहे हैं। कोई भी चीज़ आप मैन्युअली टाइप करते हैं तो वो हमेशा स्टैटिक रहेगी। फॉर एग्जांपल अगर इस आईडी को मैं मैन्युअली टाइप कर देता ना, तो वो जो न्यू कार्ड क्रिएट होता तो वर्कफ्लो में यही कार्ड आईडी आती और उस कार्ड की डिटेल्स ही नहीं आती, क्योंकि हम यहाँ पे मैन्युअली टाइप कर रहे हैं। अगर आप इसको मैपिंग का इस्तेमाल करेंगे, जैसे कि अभी मैप करा इसको, तो हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट होगा। इसलिए मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट स्टेप है दोस्तों, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। फिर आपको क्लिक कर देना है save and send test request वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमको नीचे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हो गया। यहाँ पे आप देख सकते हैं जो चीज़ें हमने कार्ड में ऐड करी वो हमको यहाँ पे शो हो रही है। डिस्क्रिप्शन मिल गया, this is just a test card. उसके बाद हमको यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स नीचे आप देख सकते हैं, जैसे कि हमको यहाँ पे शो हो रहा है ट्रैवलिंग कार्ड वन, कार्ड का नेम तो पहले भी रिसीव हो रहा था हमको। उसके बाद अगर कुछ अदर डिटेल्स दिखाऊँ तो हमको यहाँ पे dark normal, cover size normal है, ठीक है, कवर भी ऐड करा था वहाँ पे हमने एक। और उसके बाद यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स आप अगर देखें तो हमको यहाँ पे कुछ अदर डिटेल्स में ये शो हो रहा है। जो हमने कार्ड की जो डिटेल्स हैं वो हमको यहाँ पे सब चीज़ें मिल गई हैं, ठीक है। हमको यहाँ पे ड्यू डेट भी मिल गई है, जैसा कि आप ऊपर देख सकते हैं कि वो ड्यू डेट कब है उस कार्ड की, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं। तो हमको यहाँ पे बेसिकली दोस्तों सारी डिटेल्स रिसीव हो गई जो हमने कार्ड में अभी वहाँ पे चेंजेस करा, ठीक है। तो हमने हमारे automation की चार स्टेप्स कंप्लीट कर ली जो कि सक्सेसफुली वर्क कर रही हैं। अब दोस्तों हमारा ऑब्जेक्टिव क्या है, Trello में कार्ड ऐड हो गया, कार्ड की डिटेल्स भी आ गई। अब हम क्या चाहते हैं कि हमको नोटिफिकेशन आ जाए whatsapp पे कि भाई Trello में एक कार्ड ऐड हुआ है, तो उसका नोटिफिकेशन आ जाए कि whatsapp पे कि Trello में कोई कार्ड ऐड हुआ है। तो इसके लिए एक्शन स्टेप में आपको चूज़ करना पड़ेगा इंटरेक्ट। अब इंटरेक्ट एक सीआरएम है दोस्तों whatsapp का, जिसकी मदद से आप whatsapp पे मैसेज रिसीव कर सकते हैं बहुत ही ईजीली। तो आपको यहाँ से इंटरेक्ट चूज़ कर लेना है नीचे से, और उसके बाद एक्शन इवेंट में आपको चूज़ करना है Send WhatsApp template message, click करेंगे कनेक्ट वाली बटन पे। तो यहाँ पे एक डायलॉग बॉक्स ओपन हो गया जो बोल रहा है कनेक्ट इंटरेक्ट अकाउंट। तो बेसिकली हमको यहाँ पे सेम प्रोसीजर करना है, ऐड न्यू कनेक्शन या सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन। ठीक है, अगर आप ऐड न्यू कनेक्शन के साथ जाएंगे यहाँ पे तो यहाँ पे एक सीक्रेट की मांग रहा है और you need to enter the secret key here which can be found under settings, developer settings in your Interact account. तो अगर मैं ये हाइपर लिंक पे क्लिक करूँ इंटरेक्ट अकाउंट पे तो सीधे डेवलपर वाले पेज पे आ जाऊँगा और यहाँ पे आप सीक्रेट की मिल जाएगी आपको इंटरेक्ट अकाउंट की, जो आप यहाँ से कॉपी कर सकते हैं और सिंपली यहाँ पे पेस्ट कर सकते हैं। अब मैंने ऑलरेडी मेरा कनेक्शन बिल्ड करके रखा है तो मैं जाऊँगा सिलेक्ट एग्जिस्टिंग कनेक्शन के साथ, क्लिक करूँगा सेव वाली बटन पे। तो आप देख सकते हैं हमारा यहाँ पे कनेक्शन बिल्ड हो गया। इसका मतलब ये है जो हमारा इंटरेक्ट का अकाउंट है वो सक्सेसफुली Pabbly Connect के साथ हो गया है कनेक्ट। ठीक है दोस्तों, अब नीचे आप देख सकते हैं country code, phone number, full phone number, template code name, language code, header value, body variables value and other details. और इंपॉर्टेंट नोट में गिवन है it is mandatory to give a value for either full phone number और for both phone number and country code. तो दोस्तों यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पे तीन फील्ड्स हैं, कंट्री कोड है, फ़ोन नंबर है, फुल फ़ोन नंबर है। तो या तो आप पहले सबसे पहले इधर पर कंट्री कोड डालें, फिर फिर फ़ोन नंबर डालें, और या तो आप फुल फ़ोन नंबर वाली फील्ड चूज़ करके इसमें फुल फ़ोन नंबर इंसर्ट कर दें। तो अभी मेरे को आपको एक मैसेज दिखाना है whatsapp पे कि कैसे हमको whatsapp पे मैसेज रिसीव होता है। तो यहाँ पे मैं मेरा फ़ोन नंबर डाल देता हूँ जिसकी मदद से मैं आपको whatsapp पे एक मैसेज शो कर पाऊँ। तो यहाँ पे मैं सबसे पहले मेरा फ़ोन नंबर इंसर्ट कर देता हूँ। अब उसके बाद दोस्तों आप देख सकते हैं टेम्पलेट कोड नेम और नीचे लिखा है to get code name go here and click on the template. The URL of the page that opens will be in the format H T T P S slash app dot interact dot A I template code name view page the code name here. तो दोस्तों कोड नेम में आपको सिर्फ कोड नेम डालना है यूआरएल से, जो आपको कैसे मिलेगा बताता हूँ। ये है इंटरेक्ट का अकाउंट। यहाँ पे मैंने एक टेम्पलेट क्रिएट करके रखी है जिसका नाम है न्यू कार्ड अलर्ट। ठीक है, आप भी टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं इंटरेक्ट में बहुत ईजिली, आपको कुछ नहीं करना है। अगर मैं इसको बैक करके बताऊं तो यहाँ पे आप देख सकते हैं क्रिएट न्यू का ऑप्शन दिख रहा है। ठीक है, तो क्रिएट न्यू पे क्लिक करेंगे तो क्रिएट न्यू पे आप यहाँ पे लैंग्वेज ऐड कर सकते हैं, टेम्पलेट का नाम दे सकते हैं, कैटेगरी चूज़ कर सकते हैं, marketing, यूटिलिटी या ऑथेंटिकेशन। और उसके बाद आपको दोस्तों एक बार जब आप इस पर क्रिएट कर लेंगे तो आपको सबमिट वाली बटन पे क्लिक कर देना। फिर आपको कुछ ऐड सैम्पल्स भी ऐड करने पड़ेंगे, जैसे कि फॉर एग्जांपल डिस्क्रिप्शन आप ऐड करते हैं तो एक्स वाई जेड डिस्क्रिप्शन भी ऐड कर सकते हैं ऐड सैम्पल वाली बटन से। तो कुछ इस तरीके से आप टेम्पलेट क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे मैंने एक टेम्पलेट क्रिएट करी है जिसका नाम है न्यू कार्ड अलर्ट, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ। और यहाँ पे आप देख सकते हैं मैंने हेडर में नन रखा है, लैंग्वेज इंग्लिश रखी है और एक मैसेज ड्राफ्ट करके रखा है जिस जिसमें आप देख सकते हैं hello a new card has been created in Trello application, details are card name, description, due date. Okay, और उसके आगे लिखा है वन टू थ्री कर्ली ब्रेसेस में, कर्ली ब्रेसेस में। तो दोस्तों आपके दिमाग में अब एक चीज़ आ रही होगी कि कर्ली ब्रेसेस में वन टू थ्री क्यों लिखा है। तो दोस्तों बेसिकली ये हैं वेरिएबल्स। इसमें क्या होगा, कार्ड नेम के आगे यहाँ पे कार्ड नेम में हम Pabbly Connect में, यहाँ पे Pabbly Connect में ये बॉडी वेरिएबल्स वाली फील्ड में सिर्फ कार्ड नेम मैप कर देंगे। तो वो वेरिएबल जो हमने यहाँ पे इंसर्ट करे तो यहाँ पे कार्ड नेम में जाएगा कार्ड नेम, डिस्क्रिप्शन ऐड कर देंगे तो डिस्क्रिप्शन आ जाएगा, ड्यू डेट के आगे ड्यू डेट आ जाएगी। तो यहाँ पे आपको दोस्तों जो भी मैसेज ड्राफ्ट करना है, for example a new card has been created in Trello application, उसके बाद आप कुछ भी वेरिएबल ऐड कर सकते हैं। अगर आपको कुछ भी वेरिएबल ऐड करना है तो आप यहाँ पे ऐड कर सकते हैं। तो ये वेरिएबल्स बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करते हैं अब ये जो पूरा मैसेज जाएगा वो ऐसा कैसा जाएगा, बस कार्ड नेम के आगे कार्ड नेम आ जाएगा, डिस्क्रिप्शन के आगे डिस्क्रिप्शन जाएगा, ड्यू डेट के आगे ड्यू डेट आ जाएगी, ठीक है। तो हमको सबसे पहले अभी चाहिए टेम्पलेट कोड। तो टेम्पलेट कोड हम यूआरएल से ले लेंगे। तो ये यूआरएल से आपको ये देख, दिख रहा है ना न्यू कार्ड अलर्ट, इसको आपको कर लेना है कॉपी। मतलब आपकी टेम्पलेट में जो भी आपका यूआरएल होगा उसमें आपको इस तरीके से कॉपी करना है और टेम्पलेट कोड नेम में आपको कर देना है पेस्ट। ओके, लैंग्वेज कोड में लिखा है to get language code go here select the template and select is language, go here to get the language code. For example code for English is E N, N for English U S S E N underscore U S. तो दोस्तों इंग्लिश का कोड है ई एन और इंग्लिश यू एस का E N underscore U S. अगर आपको कोई अदर लैंग्वेज कोड चाहिए तो आप ये वाली हाइपर लिंक पे क्लिक कर दें, हेयर वाले वर्ड पे, तो आपको सारी लैंग्वेज कोड मिल जाएंगी यहाँ पे, जो भी आप वहाँ पे डालना चाहते हैं, ठीक है। तो इसको यहाँ पे कर दूंगा क्लोज। अब हम हमारी लैंग्वेज कोड चेक कर लेंगे। तो हमने यहाँ पे लैंग्वेज लिए इंग्लिश, तो हम यहाँ पे सिंपली टाइप कर देंगे ई एन। ओके, इतना करने के बाद हेडर वैल्यू मैंने यहाँ पे नन रखा है, जैसा कि आप देख सकते हैं, तो मैं इसको ब्लैंक छोड़ दूंगा। उसके बाद मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ आती है बॉडी वेरिएबल्स वैल्यू। तो बॉडी वेरिएबल्स वैल्यू जैसा कि मैंने आपको बताया, नीचे भी लिखा है enter the values of variables in your template body. If template body is hi curly braces 1, your order number is curly braces 2, then add in the following format John 1 2 3। तो दोस्तों कुछ इसको हम कुछ इस तरह स्पेल करेंगे, hi John your order number is 1 2 3। तो मतलब ये वेरिएबल्स क्या काम कर रहे हैं कि यहाँ पे आपको डेटा मैप करना है, तो हाई के बाद वो नाम आ जाएगा जो भी आप ऐड करना चाहते हैं वेरिएबल में, ठीक है। तो हम आइए ये वाला प्रोसेस करते हैं, हम इस पर क्लिक करेंगे। अब हमको यहाँ पे सबसे पहले चाहिए कार्ड नेम, डिस्क्रिप्शन और ड्यू डेट, ठीक है। तो हम इसमें चीज़ों को करेंगे मैप, और मैपिंग बहुत सिंपल है, प्रीवियस स्टेप से आप डेटा मैप कर सकते हैं। तो यहाँ पे मैं क्लिक करूँगा गेट अ कार्ड पे और यहाँ पे मैं ऐड कर दूँगा सबसे पहले इसका कार्ड का नाम। तो कार्ड का नाम हमको यहाँ पे ऐड हुआ था, यहाँ पे हमने ऐड करा था ट्रैवलिंग कार्ड 1, ठीक है। इसको कॉमा इंसर्ट कर दें। उसके बाद हमको डिस्क्रिप्शन ऐड करना है, तो डिस्क्रिप्शन भी हमको यहाँ पे शो हो रहा है जो कि है this is just a test card, ये हमने ऐड कर दिया। उसके बाद हमें एक कॉमा इंसर्ट करना है और उसके बाद हमको यहाँ पे ड्यू डेट देना है। तो ड्यू डेट के लिए मैं यहाँ पे सर्च कर लेता हूँ और आप देख सकते हैं यहाँ पे ड्यू डेट भी हमको शो हो रही है, हमने इसको यहाँ पे कर दिया मैप। दोस्तों मैपिंग बहुत सिंपल है और मैपिंग बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। मैंने आपको पहले बताया कि मैपिंग की मदद से आप हमेशा डायनेमिक रिस्पॉन्स जनरेट कर सकते हैं, ठीक है। इतना प्रोसेस करने के बाद position of C T A button आप ऐड कर सकते हैं, value of variables and dynamic U R L भी आप ऐड कर सकते हैं। ये मैंडेटरी फील्ड्स नहीं है तो मैं इसको सिंपली इग्नोर करके क्लिक करूँगा save and send test request वाली बटन पे। और आप देख सकते हैं दोस्तों हमको यहाँ पे एक पॉजिटिव रिस्पॉन्स रिसीव हो गया है। फुल फ़ोन नंबर वाली फील्ड यहाँ पे शो हो रही है, फुल फ़ोन नंबर मैंने ऐड करा है मेरा, वो यहाँ पे शो हो रहा है। उसके बाद डेटा टाइप टेम्पलेट है, new card alert template name है, यहाँ पे टेम्पलेट कोड लैंग्वेज कोड यहाँ पे शो हो रहा है, ठीक है। फिर कार्ड डिटेल्स शो हो रही है, travelling card 1, this is just a test card, और यहाँ पे ड्यू डेट जो हमने ऐड करी वो भी यहाँ पे शो हो रही है। और नीचे एक मैसेज रिसीव्ड हो गया है, message Q A date of for sending Via interact check webhook for delivery status. इसका मतलब ये है कि whatsapp पे मैसेज डिलीवर्ड हो गए। चेक करते हैं कि हमारा ये जो automation हमने क्रिएट करा है, ये बनाया है, सक्सेसफुली वर्क कर रहा है कि नहीं। तो हम आ जाएंगे whatsapp पे और आप देख सकते हैं हमको एक न्यू मैसेज रिसीव्ड हो गया है, hello a new card has been created in Trello application, details are card name travelling travelling card one, description this is just a test card, due date यहाँ पे शो हो रही है जो कि हमने वहाँ पे ऐड करी थी। तो दोस्तों कुछ इस तरह ये पूरा automation काम करता है। समराइज़ करता हूँ कि इस पूरे automation हमने क्या करा है। तो सबसे पहले ट्रिगर में हमने लिया ट्रेलो, एक्शन स्टेप्स में हमने लिया filter by Pabbly, delay by Pabbly, फिर हमने ट्रेलो लिया फिर से, और उसके बाद हमने लास्ट एक्शन स्टेप में लिया इंटरेक्ट, जिसकी मदद से हमने whatsapp पे मैसेज भेज दिया। तो दोस्तों ये पूरा automation बहुत ही सिंपल है, इसमें कोई भी कोडिंग स्किल की ज़रूरत नहीं है। आपने ये पूरी वीडियो देखी है, आपको समझ आ गया होगा कि कैसे हमने ये पूरा automation बनाया है। इसमें हमने कहीं पर भी कोडिंग स्किल्स का इस्तेमाल नहीं करा है। इधर पर लिखा है इंस्टेंट, इसका मतलब ये है इंस्टेंटली हमको रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा, Pabbly Connect में रेस्पॉन्स रिसीव्ड होगा जब भी कोई न्यू कार्ड क्रिएट होगा ट्रेलो पे, और ऑटोमेटिकली whatsapp पे एक मैसेज रिसीव्ड हो जाएगा हमको। अगर मैं आपको इसको रियल टाइम में टेस्ट करके बताऊं तो मैं जाऊंगा ट्रेलो पे और यहाँ पे एक न्यू कार्ड ऐड करता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे एक कार्ड डिटेल्स ऐड करता हूँ, लेट्स से उस कार्ड का नाम है टेस्ट कार्ड, ठीक है। अभी के लिए टेस्ट कार्ड कर दिया। तो यहाँ पे मैंने एक न्यू कार्ड ऐड करा, इसको ओपन करते हैं, इसमें हम कुछ डिटेल्स ऐड करते हैं जैसे कि डिस्क्रिप्शन। तो मैं इसमें ऐड करता हूँ this is a test card, okay. और यहाँ पे ड्यू डेट दे दूंगा, लेट्स से ड्यू डेट है twenty fifth August two thousand twenty three की, सेव कर दूंगा। और यहाँ पे डिस्क्रिप्शन ऐड कर ड्यू डेट ऐड कर दी, सेव वाली बटन पे क्लिक कर दूंगा। अब दोस्तों होगा क्या, हमने यहाँ पे बस एक कार्ड ऐड करा, उसमें डिस्क्रिप्शन और ड्यू डेट ऐड कर दिए, तो ऑटोमेटिकली हमको whatsapp पे इस कार्ड की डिटेल्स के साथ एक मैसेज रिसीव्ड हो जाएगा। तो मैं आपको ले चलता हूँ whatsapp पर, दिखाता हूँ कि हमको मैसेज रिसीव्ड हुआ है कि नहीं। तो मैं जाऊँगा whatsapp पे और जी हाँ दोस्तों, आप देख सकते हैं एक न्यू मैसेज रिसीव्ड हो गया है, new card has been created in Trello application, details are card name test card, description add करा था this is a test card, और ड्यू डेट यहाँ पर रिसीव्ड हो गई है twenty fifth August two thousand twenty three. दोस्तों कुछ इस तरह ये पूरा automation काम करता है। अगर आप भी इस वर्कफ्लो को टेस्ट करना चाहते हैं या इस वर्कफ्लो को बनाना चाहते हैं तो इस automation की जो लिंक है वो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। तो आप सेम वर्कफ्लो को क्लोन करके उस पर काम कर सकते हैं। और अगर दोस्तों आपको इस वर्कफ्लो में कोई भी डाउट है तो आप मेरे को कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। Thank you.
यही नहीं दोस्तों, आप और भी integration बना सकते हैं Pabbly Connect की मदद से, और आप हमको मेल कर सकते हैं support at the rate Pabbly dot com पे। अगर आपकी कोई क्यूरीज हैं या कोई डाउट है तो आप हमको मेल कर सकते हैं forum at the rate Pabbly dot com पे। और अगर आपको कोई प्राइस रिलेटेड इशू है तो आप इस लिंक पे जा सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो इसको लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.